असलाम अलेकुम अभी कुछ देर पहले आज अभी दो बच्छे 20 मिट हो रहे हैं खरीब खरीब सारे 11 बारा बजे के पास चादरगाट पुलिस सेशन लिमिट में रसूल पुरे के अंदर एक कॉंसेबुल को एक समी खान नामी बच्चे को बुरी तरीखे से मारते हुए एक पुलिस वाला उतरते ही वो बच्चे को बहुती बुरी तरीखे से लाटी से पीट रहा है तो जैसा ही इसकी इतिला जनाब एमद बिन अब्दुलाब बलाला साहब को मिली बलाला साहब ने फौरी तोर पर ACP साब से DCP साब से बात की वो वीडियो फावर्ड की फावर्ड करके बताया कि इसके उपर मुझे पूरी इंक्वाइरी होना इसका क्या सच है किस वज़े से उस बच्चे को इतना बेरहमाना तरीखे से मारा गया उसके बाद मैं फौरी तोर पर यहां पर हमारे सब के साथ चादरगाट पीएस पर आया समी खान को यहां पर लाए उनके यहां पर कंपलेन लिखाए उनको अभी उस्मानिया होस्पिटल बहें हम उस्मानिया हॉस्पिटल के अंदर अभी उनका MLC हो रहा है उसके बात क्या रिपोर्ट आएगी उसके उपर भी बात होगी फिर फॉरी तोर पर एसीपी शामसुंदर साथ यहां पर चादरगाट PS पे आए हमार से बात किये हम हमारा उनके साम में यह बात रखे कि वह हाले बात आके उसको बुला के कराए तो हमारे साम में प्रेस के हमारे रिपोर्टर भायों के साम में उसका टेस्क लिया गया उसके अंदर 70% अब उसकी जो रिपोर्ट है वो आई शायद 2 गंटे पहले अगर टेस्ट होता तो 100% तक आती थी वह पीके बोलके उसके अंदर पुरा प्रूफ हो गया और एसीपी साब हमारे को यह तवक्षन दिये कि सुभा में फायर दिंगे और वह जो कॉंस्टेबल है जिसका नाम चारी बताया जा रहा है उसके उपर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा अब तक फ्रेंडली पोलिसिंग बोलके चल रहा था तो हमारे आपके प्रेस के लोग थे हम थे वहां पर साम में साम में ठहर के करें तो इसका मतलब यह है कि पुलिस तो कोई दो रहा है दो ऐसा नहीं चल रही कि अपने यूद को मारना या कुछी बी ऐसा करना एक हाथसा हुआ है जो हुआ वह गलत हुआ पी लेके ड्यूटी के साम में भी बोलके गया हुआ कि जो भी आक्शन है वो लेंगे फायर बुक करेंगे फायर बुक करेंगे इसके उपर कारवई करेंगे शुक्रिया